भगवान उन्हीं लोगों की मदद करते हैं जो स्वयं की मदद करते हैं। एक बार की बात है कि किसी दूर गांव में एक किसान रहता था। उन दिनों बारिश का समय था। चारों तरफ गड्ढों में पानी भरा हुआ था। कच्ची सड़क बारिश की वजह से फिसलन भरी हो गई थी। सुबह सुबह किसान को बैलगाड़ी लेकर कुछ धन कमाने बाजार जाना होता था, लेकिन आज बारिश की वजह से बहुत दिक्कत हो रही थी। फिर भी किसान धीरे धीरे सावधानी पूर्वक बैलगाड़ी लेकर बाजार की ओर जा, जा रहा था। अचानक रास्ते में एक गड्ढा आया और बैलगाड़ी का पहिया गड्ढे में फंस गया। कीचड़ भरे गड्ढे से निकलना काफ़ी मुश्किल था। बैल ने भी अपनी पूरी ताकत लगाई, लेकिन सफलता नहीं मिली। अब भी तो किसान बुरी तरह परेशान हो उठा। उसने चारों तरफ नज़र घुमाई, लेकिन खराब मौसम में दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आया। किसान सोचने लगा कि किससे मदद मांगे, कोई इंसान दिखाई नहीं दे रहा। किसान दुखी मन होकर एक तरफ बैठ गया और मन ही मन अपने भाग्य को कोसने लगा। हे भगवान, तूने मेरे साथ क्या किया? कोई आदमी भी नहीं दिखाई नहीं दे रहा। इतना खराब नसीब मुझे क्यों दिया? किसान खुद के भाग्य को कोसे जा रहा था। तभी वहाँ से एक सन्यासी गुजरे। उन्होंने देखा किसान को। किसान सन्यासी के पास जाकर अपनी परेशानी बताने लगा। मैं सुबह यहाँ से सुबह से यहाँ बैठा हूँ, मेरी गाड़ी फंस गई है, मेरा नसीब भी इतना ख़राब है कि कोई मेरी मदद करने भी नहीं आया। भगवान ने मेरे साथ बहुत अन्याय किया है। सन्यासी उसकी सारी बातें सुनकर बोला, तुम इतनी देर से यहाँ बैठे हो, अपने भाग्य को कोस रहे हो और भगवान को बुरा भला कह रहे हो। क्या तुमने खुद अपनी गाड़ी निकालने का प्रयास किया? किसान, नहीं। सन्यासी, तो फिर किस हक से तुम भगवान को दोष दे रहे हो? भगवान उन्हीं लोगों की मदद करते हैं जो स्वयं की मदद करते हैं। अब किसान की बात समझ में आ गई। उसने तुरंत पहिया निकालने का प्रयास किया और सफल भी हुआ। तो मित्रों, हम में से ज़्यादातर लोग उस किसान की तरह है जो खुद नहीं करना चाहते और हमेशा अपने भाग्य को और दूसरे को कोसते रहते हैं। हमें लगता है कि भगवान ने हमारे साथ बहुत गलत किया है। इस हम में से कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर, कोई कलेक्टर, कोई बिजनेसमैन, लेकिन जब हम अपने काम में सफल नहीं होते तो यही विचार हमारे दिमाग में आते हैं कि हमारा भाग्य खराब है और भगवान ने कुछ नहीं दिया। लेकिन आप शायद भूल रहे हो कि भगवान ने आपको सब, हम सबको एक बहुत अमूल्य चीज़ दी है, ये है शरीर। आपके अंदर हर सामर्थ्य है जो, तो फिर आप भाग्य भरोसे क्यों? भगवान भी उन्हीं लोगों की मदद करते हैं जो खुद की मदद करते हैं। किसी महान पुरुष का एक दोहा है, विद्या धन उद्यम बिना कहूँ जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो हूँ पंखा की पोन। मतलब बिना कार्य किए आप कुछ नहीं पा सकते। जैसे आपके सामने पंखा रखा हो, लेकिन वो जब तक आपको हवा नहीं देगा तब तक आप अपने हाथ से उसे ही झेलोगे, मतलब मतलब कि हिलाओगे नहीं। तो मित्रों, इस लेख का सार यही है कि आप खुद की मदद करिए, तभी भगवान भी आपकी मदद करेंगे। तो आओ आज मिलकर एक हम शपथ लेते हैं कि कभी अपने भाग्य को नहीं कोसेंगे और स्वयं ही उस अपने कर्णधार बनेंगे। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।